आज की इस स्पेशल वीडियो पे आपका मोस्ट मोस्ट वेलकम। मुझे अपने देश और इसरो पे बहुत गर्व है। कल का दिन हमारे लिए बहुत स्पेशल दिन था। हमारे इसरो ने संडे फरवरी 28, 2021 के यानी कल के दिन PSLV rocket launch किया था। उस rocket का नाम था PSLV- C51। तो जानिए हमारे साथ PSLV- C51 rocket के डिटेल्स एंड इंफॉर्मेशन इस इंट्रो के बाद। PSLV- C51 polar satellite launch vehicle C51, ये एक ऐसा rocket है जो कि हमारे इसरो की मेक इन इंडिया rocket है, जो कि सक्सेसफुली लॉन्च भी हो गया था और साथ ही सेफली ऑर्बिट में भी पहुंच गया है। लॉन्चिंग का टाइमिंग 10 आवर 24 मिनट मॉर्निंग के टाइम पे हुआ था और लॉन्चिंग की साइट थी सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश। PSLV- C51 में टोटल 19 को passenger satelite भी इनपुट करी है। उनमें से 4 सैटेलाइट्स इसरो इंडियन के हैं और 14 satelite NSIL के हैं और एक satelite ब्राज़ीलियन भी है। अमेजोनिया 1 ये एक ब्राज़ीलियन satelite है। इस satelite का ये काम है कि ये अमेज़न के जंगलों को ऑब्ज़र्व करे, क्योंकि कुछ समय पहले अमेज़न के जंगलों में एक हादसा हुआ था। उन जंगलों में भीषण आग लगी हुई थी। उस समय ये ऐसी टेक्निकी सुविधा नहीं थी, पर अब अमेजोनिया 1 अमेज़न के जंगलों पे निगरानी रखेगा ताकि कोई ऐसी इंसिडेंट दोबारा ना हो। ब्राज़ीलियन का सबसे पहला satelite mission है जो कि इंडिया के rocket PSLV- C51 से लॉन्च किया गया है। अमेजोनिया 1 का वेट 637 किलोग्राम है और अमेजोनिया 1 का स्वैथ 850 किलोमीटर है और रिसोल्यूशन है 60 मीटर। PSLV- C51 में दो स्पेशल चीज़ जुड़ी है। एक तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र दामोदर मोदी की पिक्चर पैनल में बना हुआ है और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें डिजिटल रूप से भगवत गीता भी ऐड किया गया है। आज का हमारा टॉपिक अब यहीं पे एंड होता है और आज के इस स्पेशल वीडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। So don't forget to like, subscribe and share. So keep watching, keep learning. Thank you to all. जय हिंद, जय भारत।